दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं SECURE कंपनी के Three Phase digital meter के बारे में कि आप उसमें meter reading कैसे देखेंगे, unit कैसे देखेंगे, kWh reading कैसे देखेंगे, Maximum Demand कैसे देख सकते हैं। तो इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग आज इस वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों, जनरली Three Phase Meter में सिंगल फेज meter के रेस्पेक्ट में काफ़ी अधिक पैरामीटर शो होते हैं और ऐसे में लोग जनरली कंफ्यूज हो जाते हैं कि रीडिंग कैसे देखना है, कौन सा रीडिंग देखना है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग पूरी डिटेल में बात करेंगे कौन कौन से पैरामीटर शो होते हैं, किसका क्या मतलब है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग इसी बारे में बात करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित, आप देख रहे हैं Zaroori Baatein। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, meter reading देखने से पहले हम लोग meter पर लिखे कुछ डिटेल्स को जान लेते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं एक सीरियल नंबर meter का लिखा हुआ रहता है जो उसके बॉडी पे प्रिंटेड रहता है। ये सीरियल नंबर आपके meter में भी दिख दिख जाएगा। meter का जब हम लोग रीडिंग देखेंगे उसमें भी ये सीरियल नंबर दिखता है और यही सीरियल नंबर आपके बिल में भी आता है। तो आप उससे ये मिला सकते हैं कि आपके घर जो meter लगा हुआ है वो आपके बिल में वो सीरियल नंबर दिख रहा है कि नहीं, आप यहाँ से मैच करवा सकते हैं। उसके बाद इसमें एक कैलिब्रेशन एलईडी रहता है जो कि आपके लोड के अकॉर्डिंग, आपके कंजम्पशन के अकॉर्डिंग धीरे धीरे या फिर तेज़ी से ब्लिंक करता है। आप अगर ज़्यादा लोड कंज्यूम करेंगे या ज़्यादा लोड देंगे meter पे तो वो तेज़ी से ब्लिंक करेगा और कम लोड रहेगा या फिर कम कंजम्पशन होगा तो वो धीरे धीरे ब्लिंक करेगा। उसके नीचे आप एक देख सकते हैं, इस पर आपको एक कैलिब्रेशन कांस्टेंट भी मिलता है। जैसे इस meter के केस में आप देख सकते हैं यहाँ पे 800 पल्सेज पर unit है, यानी कि 800 बार वो कैलिब्रेशन एलईडी ब्लिंक करेगा तो एक unit कंज्यूम हो जाएगा। चलिए अब हम लोग देखते हैं कि इसमें आप meter reading कैसे देखेंगे। दोस्तों, जैसे आप ये पुश बटन प्रेस करेंगे, meter जितने भी पैरामीटर शो कर सकता है वो सारे सेगमेंट एक बार वो दिखा देता है। वो डिस्प्ले चेक होता है कि सारा सेगमेंट काम कर रहा है कि नहीं। उसके बाद से आप नेक्स्ट बटन जब दबाएंगे तो आपको meter का सीरियल नंबर शो होगा। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं B H R three nine three one nine one four, ये आपका meter का सीरियल नंबर है जो अभी इसके बॉडी पे प्रिंटेड था, वही सीरियल नंबर इसके डिस्प्ले में भी दिख रहा है। उसके बाद से प्रेजेंट डेट दिख रहा है, जिस डेट में हम लोग अभी meter देख रहे हैं वो यहाँ पे डेट दिख रहा है, उसका दिन भी दिख रहा है। जैसे यहाँ पे देख लीजिए फ्राइडे दिख रहा है एफ आर आई, उसके बाद से चार बारह दो हज़ार बीस आज का डेट है जिस दिन हम लोग ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। उसके बाद से अभी का टाइम दिख रहा है तेरह बज के चौंतीस मिनट छप्पन सेकंड, मतलब दिन के डेढ़ बज रहे हैं। उसके बाद से आपको फ्रीक्वेंसी दिखता है, किस फ्रीक्वेंसी पे अभी पावर सप्लाई हो रही है। दोस्तों आप जानते हैं इंडिया में पावर सप्लाई पचास हर्ट्ज पे होती है, यहाँ पे हमारा फ्रीक्वेंसी आ रहा है फोर्टी नाइन पॉइंट नाइन नाइन, जो कि लगभग पचास हर्ट्ज है। उसके बाद से आपको तीनों फेजों का वोल्टेज दिखेगा। आप यहाँ पे देख लीजिए फर्स्ट फेज का वोल्टेज आ रहा है two forty four point zero one, फिर उसके बाद से सेकेंड फेज यानी कि वाई एन, पहला आर फेज का था, फिर अब वाई फेज का मतलब वाई टू न्यूट्रल फ़ेज़ का वोल्टेज आ रहा है टू फोर्टी नाइन, फिर उसके बाद से तीसरे फ़ेज़ का वोल्टेज है टू फोर्टी एट। तो ये तीनों फेजों का आपका वोल्टेज हो गया। उसके बाद से तीनों फ़ेज़ का आपको करंट दिख रहा है। पहला में साढ़े नौ एम्पियर है, फिर सेवन पॉइंट सेवन एम्पियर, फिर सिक्स पॉइंट एट फाइव एम्पियर। तो तीनों फ़ेज़ में जो भी करंट कंज्यूम हो रहा है वो तीनों फ़ेज़ का अलग अलग करंट यहाँ पे दिख रहा है। उसके बाद से आपको पावर फैक्टर दिख रहा है। तीनों फ़ेज़ का इंस्टेंटेनियस पावर फैक्टर आपको यहाँ पे शो हो रहा है, जो कि 0.985 है, 0.99 है। तो आप यहाँ से तीनों फ़ेज़ का पावर फैक्टर देख सकते हैं। उसके बाद से आपको ये Maximum Demand देता है प्रीवियस मंथ का। आप यहाँ पे इसका कोड देख सकते हैं 1.6.0.01 है। ये लास्ट का जो जीरो वन है ये इंडिकेट करता है कि आपका ये डिटेल किस मंथ का है। अगर यहाँ पे जीरो वन है इसका मतलब ये प्रीवियस मंथ का है। अगर ये जीरो टू रहता तो इसका मतलब प्रीवियस मंथ के पिछले मंथ का है। और अगर यहाँ पे अगर ये करेंट मंथ का डिटेल रहता तो आपको यहाँ पे जीरो वन नहीं दिखता, यहाँ पे कुछ भी नहीं रहता, वन पॉइंट सिक्स पॉइंट जीरो ही सिर्फ रहता। तो आप समझ लीजिए कि ये प्रेजेंट मंथ का डिटेल है। अगर उसके आगे जीरो वन लगा है तो उसके पिछले मंथ का डिटेल है। तो यहाँ पे वन पॉइंट सिक्स पॉइंट जीरो के बाद जीरो वन लगा, इसका मतलब ये प्रीवियस मंथ का Maximum Demand है। और ये किलोवाट में है। आप उसके बाद देख सकते हैं के डब्ल्यू लिखा हुआ है, इसका मतलब है कि किलोवाट में आपका Maximum Demand शो कर रहा है। इस साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पे यू लिखा हुआ है। यू का मतलब है यूनिवर्सल, मतलब किसी पर्टिकुलर टाइम पीरियड का ये Maximum Demand नहीं है, पूरे मंथ का ये यूनिवर्सल Maximum Demand है प्रीवियस मंथ का। दोस्तों आगे हम लोग देखेंगे कि ये meter Time of Day में आपका रीडिंग शो करता है, मतलब किसी पर्टिकुलर डे में क्या कंजम्पशन है उसके अकॉर्डिंग आपको ये तीन पार्ट में कंजम्पशन शो करता है। तो ये यू का मतलब है कि यूनिवर्सल है, सभी टाइम्स में जो मैक्सिमम आपका उठा है वो मैक्सिमम लोड ये पे यहाँ पे ये शो कर रहा है पिछले मंथ का। उसके बाद से ये Maximum Demand पिछले मंथ में कब कंजम्पशन हुआ है, किस डेट में हुआ है, वो डेट आपको नेक्स्ट स्क्रीन में दिख जाएगा। यहाँ पे 1.6.0.01 में ही आप यहाँ पर डेट देख सकते हैं कि सात ग्यारह दो हज़ार बीस है। आज का हम लोग डेट देख रहे थे, अभी हम लोग ये दिसंबर में रीडिंग कर रहे थे चार दिसंबर को, जबकि ये रीडिंग मैक्सिमम उठा है सात ग्यारह को, मतलब पिछले मंथ का ये डिटेल है। उसके बाद से पिछले मंथ ये कब हुआ है उसका टाइम भी आपको नेक्स्ट डिस्प्ले में मिल जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं चौदह बज के तीस मिनट दिखा रहा है, मतलब दो से ढाई बजे के बीच में ये Maximum Demand कंज्यूम हुआ है, जो कि 13.62 किलोवाट अभी दिख रहा था। उसके बाद से आपको फिर से Maximum Demand आपको दिखेगा kVA में। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका कोड है 9.6.0.01। इसका मतलब है कि ये पिछले मंथ का ही Maximum Demand है जो कि kVA में है। अभी हम लोग जो Maximum Demand देख रहे थे वो किलोवाट में था। इसके आगे भी यू लिखा हुआ है, इसका मतलब ये यूनिवर्सल Maximum Demand है पिछले मंथ का। फिर उसके नेक्स्ट स्क्रीन में आपको इसका डेट और उसका टाइम दिख रहा है। उसके बाद से आपको है Maximum Demand ही दिख रहा है 1.2.0 जो कि किलोवाट में है। उसके आगे लिखे लिखा हुआ सीएमडी मतलब क्यूमुलेटिव Maximum Demand है। इसका कोई यूज नहीं है, आपको बिल में इसका कोई जरूरत नहीं पड़ता है। लेकिन हमारा जो Maximum Demand प्रीवियस मंथ का है वो उसका बिल में जरूरत पड़ता है, उसी के अकॉर्डिंग आपका बिल में फिक्स चार्ज का चार्ज किया जाता है। अगर आपका लोड सैंक्शन लोड से ये Maximum Demand अधिक हो जाता है तो आपको बिल में पेनाल्टी जोड़ के आता है। उसके बाद से आपको कुछ ये पैरामीटर शो होंगे जिसमें आपको राइजिंग डिमांड दिख रहा है, कुछ टेम्पर पैरामीटर देखे हैं, इसके बारे में हम लोग डिस्कस नहीं करते हैं। हम लोग फिर आ जाते हैं हमारे meter reading पे। आप थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे तो आपको देखिए यहाँ पे एक आपको कोड मिलेगा 1.8.0। ये 1.8.0 में आपको प्रेजेंट रीडिंग दिखता है। अभी तक आपका कितना यूनिट कंज्यूम हुआ है वो आपका 1.8.0 में आपका प्रेजेंट रीडिंग दिखता है, जो कि kWh में है। हमारे केस में ये meter reading 845 यूनिट है। उसके बाद से आपको kVH में रीडिंग दिखेगा नेक्स्ट स्क्रीन में, जो कि जिसका कोड है 9.8.0, जिसमें हमारा प्रेजेंट रीडिंग है आठ सौ छियानवे kVH। ये kVH का रीडिंग है। जनरली LTIS में या फिर बड़े उपभोक्ताओं के केस में kVH में रीडिंग किया जाता है, तो उनके केस में ये kVH reading 896 unit होगा, आठ सौ छियानवे kVH reading भरा जाएगा। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं 1.8.0 के बाद से 01 या फिर 02 नहीं लिखा हुआ है, इसका मतलब ये प्रेजेंट रीडिंग है। उसके बाद अगर 01 02 रहता तो ये प्रीवियस मंथ का या फिर उसके प्रीवियस मंथ का डिटेल होता है। इसके बाद से हमारा meter पिछले मंथ का जो कंजम्पशन है उसको डिटेल दिखाता है TOD टैरिफ में। TOD का मतलब है कि अलग अलग टाइम में आपका कितना यूनिट उठा था वो आपका कंजम्पशन शो करता है। जैसे बिहार में ये TOD टैरिफ तीन पार्ट में बटा हुआ है कि सुबह पाँच से शाम को पाँच, इसको TOD वन बोलते हैं। शाम को पाँच बजे से रात को ग्यारह बजे तक TOD टू बोलते हैं, और रात को ग्यारह बजे से सुबह पाँच बजे तक TOD थ्री बोलते हैं। तो इस तीनों पार्ट में आपका यूनिट क्या है वो रीडिंग अलग अलग शो होता है। जैसे अभी हम लोग नेक्स्ट स्क्रीन में देख रहे हैं कि हमारा यहाँ पे यूनिट शो कर रहा है 1.8.1। 1.8 का मतलब हो गया कि आपका ये kWh का रीडिंग है, मतलब यूनिट है। उसके बाद से 1 का मतलब है कि ये TOD वन का रीडिंग है। उसके बाद से 01 लिखा हुआ है, इसका मतलब ये प्रीवियस मंथ का डिटेल है। उसके बाद आप नेक्स्ट स्क्रीन में देखिए 1.8.2.01 आ गया। 1.8 का मतलब हो गया kWh, 0.2 का मतलब हो गया TOD टू टेरिफ का कंजम्पशन है, मतलब रात वाला जो टैरिफ था शाम को पाँच बजे से रात को ग्यारह बजे के बीच का ये यूनिट कंजम्पशन है। और लास्ट में जीरो वन है, इसका मतलब वो प्रीवियस मंथ का ही है। फिर उसके बाद से वन पॉइंट एट पॉइंट थ्री और पॉइंट जीरो वन, इसमें आपका यूनिट कंजम्पशन है ग्यारह। इसका मतलब होगा कि लास्ट पिछले मंथ के लास्ट डे में हमारा यूनिट कंजम्पशन दिन वाले टैरिफ में, मतलब दिन वाले TOD में 625 यूनिट उठा हुआ था। उसके बाद से TOD टू में एक सौ छियासठ था, TOD थ्री में ग्यारह यूनिट था। ये तीनों यूनिट हम लोग जोड़ देंगे तो पिछले मंथ के लास्ट डे का हमारा रीडिंग होगा। वैसे ही उसके बाद आप नेक्स्ट स्क्रीन में जाएंगे तो पिछले मंथ के पिछले मंथ का डिटेल दिखेगा आपको TOD टैरिफ में, मतलब तीनों टाइम का अलग अलग। आप देख सकते हैं one point eight point वन है, फिर उसके बाद से जीरो टू लिखा हुआ है। जीरो टू का मतलब हो गया कि पिछले मंथ के पिछले मंथ का रीडिंग हो गया। वैसे ही ये तीनों पार्ट में आपको दिखाएगा T O D one, T O D two, T O D three, जो कि R one, R two, R three करके आपको आ रहा है। फिर उसके बाद से पिछले मंथ के पिछले मंथ के पिछले मंथ में, मतलब तीन महीने, दो महीने पीछे रीडिंग चला गया, उसमें आपका आप कंजम्पशन देख सकते हैं। उसमें भी आपको R one, R two, R three तीनों टी ओ डी का आपको रीडिंग दिख रहा है। दोस्तों ये रीडिंग हो गया आपका के डब्ल्यू एच में। इसके बाद से सेम ही चीज़ आपको के वी एच में दिखेगा, यानी कि पिछले मंथ का T O D one, T O D two, T O D three में के वी एच रीडिंग क्या था, फिर उसके पिछले मंथ में टी ओ डी में ही आपका के वी एच रीडिंग क्या था। ऐसे ही तीन मंथ का आपको दिखेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे nine point eight point one star zero one, ये आपका हो गया पिछले मंथ का के वी एच में रीडिंग। आपको R one, R two, R three तीन टी ओ डी में दिख जाएगा। उसके बाद से आपको फिर उसके पिछले मंथ का, फिर उसके पिछले मंथ का, पिछले तीन महीने का आपको ये हिस्ट्री दिखाता है R one, R two, three में, आर थ्री में, मतलब तीनों टी ओ डी के अकॉर्डिंग अलग अलग दिखाता है। उसके बाद आप आगे जाइएगा तो one point six point one point zero one, ये आपका फिर Maximum Demand दिखाने लगा तीनों डी तीनों टी ओ डी में, मतलब अलग अलग टाइम में आपका Maximum Demand किस पीरियड में कितना उठा है, उसमें आपको एक यूनिवर्सल Maximum Demand मिलता है, जो कि उस पूरे मंथ में तीनों टाइम का जो Maximum Demand होगा उसको हम लोग यूनिवर्सल Maximum Demand बोलते हैं। मतलब दिन का, रात का, सभी का Maximum Demand, सारे में जो मैक्सिमम होगा वो आपका यूनिवर्सल Maximum Demand हो जाएगा, उसमें आपको यू लिखा हुआ मिलता है। इस तरह से आप Maximum Demand देख सकते हैं। के डब्ल्यू के बाद से फिर आपको वही चीज़ के वी ए में देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट स्क्रीन में आप देखिए के वी ए में वही रीडिंग आपको मिल जाएगा। फिर उसके बाद से आप आगे बढ़ जाइए, आपको देखिए 96.5.1 में आपको डायग्नोसिस मिल रहा है, meter डायग्नोसिस यहाँ पे जीरो जीरो आ रहा है, इसका मतलब आपका meter हेल्दी है। उसके बाद से आप नेक्स्ट स्क्रीन में जाएंगे तो 5.8.0 में आपको के वी आर एच का कंजम्पशन, रिएक्टिव पावर का क्या कंजम्पशन है वो दिख रहा है। उसके बाद से आगे बढ़ जाइए, उसके बाद से सबसे लास्ट में आपको one one eighty one point eight point zero, यहाँ पे आपको रीडिंग हाई रेजोल्यूशन में दिखता है। हाई रेजोल्यूशन का मतलब है कि आपका रीडिंग पॉइंट के चार डिजिट आगे तक का दिखता है। जो हम लोग रीडिंग 845 यूनिट देख रहे थे, एक्चुअल में वो रीडिंग 845.0725 है, मतलब 845 के जस्ट क्रॉस किया था। और वही रीडिंग आप के वी एच में देखेंगे तो वो भी यहाँ पे हाई रेजोल्यूशन में दिख रहा है। 896 यूनिट जो हम लोग देख रहे थे वहाँ पे, एक्चुअल में वो 896.9529 के वी एच है। उसके बाद से आपको फिर रिएक्टिव पावर भी दिख जाएगा हाई रेजोल्यूशन में। उसके बाद से फिर से डिस्प्ले चेक वाला डिस्प्ले आ जाता है। इसका मतलब है कि आपका meter फिर से वही पोजीशन पे आ गया, पूरा रीडिंग पैरामीटर आपने देख लिया।
तो दोस्तों इस तरह से आप थ्री फेज SECURE meter का meter reading देख सकते हैं। उसमें बहुत सारे पैरामीटर हैं, पिछले मंथ का कंजम्पशन है, उसके पिछले मंथ का कंजम्पशन है, उसके पिछले मंथ का भी कंजम्पशन है। तो आप ये सारा कंजम्पशन देख सकते हैं कि कब आपका क्या कंजम्पशन है, कितना Maximum Demand किस मंथ में उठा है, वो आप सभी चीज़ें आप इस SECURE meter से देख सकते हैं। दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी और आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। अगर आपके मन में कोई सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और आपको ये वीडियो कैसा लगा उसके बारे में भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए इस तक नई नई वीडियोज़ लेके आते रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।